हरे कृष्णा, आप सभी का स्वागत है हमारे ISKCON BIKANER के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। Our today's topic is why all this natural calamities. ये सारी प्राकृतिक आपदाएं क्यों आती है? आपके मन में भी एक कहीं ना कहीं सवाल आया होगा कि ये अर्थक्वेक, साइक्लोन, ड्रॉट जैसी natural calamities क्यों आती है। तो वेदों में कहा गया है कि ये सारे हमारे कर्म के ही फल होते हैं। तो आप ये सोच सकते हैं कि क्या हमारे कर्म इतने बुरे थे कि अर्थक्वेक, साइक्लोन, ड्रॉट जैसी चीजें आने के भी चांसेस हो गए। तो वेदों में कहा गया है कि जब दो पाप बहुत अधिक बढ़ जाते हैं तब ऐसा होता है। फर्स्ट, जब माता एबॉर्शन करवा देती है, अपने ही संतान को मार देती है। सेकंड, जब मनुष्य अपने स्वाद के लिए बेजुबान जानवरों की हत्या कर देते हैं। हम सब परमपिता कृष्ण की संतान हैं और जो है परम आत्मा, और हम हैं उनके अंश आत्मा। तो यानी हम में और दूसरे जीव में कोई अंतर नहीं, हम सब एक ही है। पर जब भगवान देखते हैं कि हमारे अधिक बलवान बच्चे हमारे कमजोर बच्चों पर अत्याचार कर रहे हैं तो उन्हें क्रोध आता है और इसी क्रोध से उत्पन्न होती है ये सारी प्राकृतिक आपदाएं। जब मनुष्य अपने स्वाद के लिए बेजुबान जानवर जैसे मुर्गी, बकरी, गायों की हत्या करके उन्हें खाते हैं तो ये किसी खून से कम नहीं है। सेम जो माता ममता की मूरत होती है और जब वो अपने ही संतान को मार देती है, और जब कोई व्यक्ति अपने ही इंद्रियों के भोग में लगे रहते हैं और किसी चीज का भी कदर नहीं करते हैं तो ये भी खून ही माना जाता है। भागवत गीता अध्याय चार श्लोक नंबर सत्रह में लिखा गया है, कर्मणो ह्यापि बोद्धाव्यं बोद्धाव्यं च विकर्मणः अकर्मणश्च बोद्धाव्यं गहना कर्मणो गतिः। अनुवाद, कर्म की बारीकियों को समझना अत्यंत कठिन है। अतः मनुष्य को ये चाहिए कि वो ये जाने कि कर्म क्या है, अकर्म क्या है और विकर्म क्या है। और धीरे-धीरे इस कलयुग में ये दोनों पाप बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं। अगर इसे अभी रोका नहीं गया तो आगे विनाश हो जाएगा। हम आशा करते हैं कि अब आपको समझ आ गया होगा कि ये सारे natural calamities के पीछे कौन जिम्मेदार है। हरी बोल। तो आज का हमारा वीडियो यही समाप्त होता है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के भेज सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही स्पिरिचुअल वीडियो को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। हरे कृष्णा।